हेलो बच्चों, आज कैलकुलस का एक टॉपिक जो कि differentiation हम पढ़ा रहे थे, इसके पहले की वीडियोस में हमने बताया है, उसका एक टॉपिक स्टार्ट हो रहा है differentiation of exponential and logarithmic function, चरघातांकी और लघुगणक जो फलन है उनका अवकलन हम करने जा रहे हैं। ठीक है, इसके पहले कि हम स्टार्ट करें, आपका हमारे चैनल में स्वागत है और आप इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो जितने भी होंगे उसके आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। देखिए, जो फार्मूले हम बताने जा रहे हैं, इसके पहले भी हम बता चुके हैं differentiation में। exponential होता क्या है, जैसे e to power x है या a to power x है, इन इन function को exponential function कहते हैं। ठीक है, तो अगर आपको d by D x करना हो e to power x, e जो होता है वो एक स्टैंडर्ड exponential function है और इसकी वैल्यू होती है one plus x to power one upon x limit x tends to infinite. ये सिलेबस में अब नहीं है, पहले यूपी बोर्ड में खासतौर से हुआ करता था ये। ई की एक सीरीज होती थी, अगर e to power x लिखा हो तो one plus x upon factorial one plus x square upon factorial two plus, इस प्रकार से सीरीज थी। अब ये यूज होता है जब लिमिट पढ़ाई जाती है, फिलहाल इसको आपसे मतलब नहीं है। तो अगर e to power x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, e to power x। फिलहाल आपको याद करना पड़ेगा इसको, क्योंकि जो इसके डेरिवेशन के प्रूफ है इसका, ये e to power x कहां से आया, ये आपको 11th class में फर्स्ट प्रिंसिपल से differentiation पढ़ाया गया होगा, वहां प्रूफ कराया गया, ठीक है। और अगर e to power x का मतलब e to power x, और अगर differentiation आपको करना हो a to power x, तो ये होगा a to power x log a to base e। हमने बताया है differentiation में, पहली जो कॉन्सेप्ट इसका है इसका लिंक हम दे देंगे, उसको देख लीजिएगा एक बार। हमने बताया है differentiation में कि अगर log लिखा हो और उसमें कुछ भी बेस ना दिया हो तो उसको बेस को आपको e मानना पड़ेगा। अब आप दिमाग के लगाइएगा कि ये log क्या होता है, ये आप ट्वेल्थ क्लास में हैं, ये, ये मान के हम चलते हैं कि आपको log आता होगा, ठीक है। अब अगर ये a क्या है, a is any constant, ये कोई भी एक नियतांक है, एनी कांस्टेंट। मतलब जैसे मैं आपसे कहूं कि y is equal to seven to power x, तो seven is not e, seven e नहीं है, तो इसको a की तरह ट्रीट करेंगे। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे dy by D x करोगे, d by d x of seven to power x, तो इसको a की तरह ट्रीट करिए। क्या होता है, a to power x यानी कि seven to power x log seven to base e, ये लिखेंगे आप, ठीक है।
अब आप कहेंगे भाई इसको भी a माने तो मान लीजिए आपकी मर्जी, हम तो इसको a मानेंगे, मानता हूं d by d x of e to power x, हम इसको a की तरह ट्रीट करना चाहते हैं और यही फार्मूला अप्लाई करना चाहते हैं, ये वाला लगा दीजिए तो क्या हो जाएगा, e to power x log e to base e, और किसी भी log की वैल्यू उसी बेस पर वन होती है, तो ये तो अल्टीमेटली वन ही हो जाना है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, e to power x। तो don't worry, if you apply this formula here you will get e to power x। तो ये दो फार्मूले हो गए, एक हो गया आपका e to power x का differentiation, एक हो गया a to power x का differentiation. अब अगर differentiation आपको करना हो log x का और इसका बेस कुछ भी ना दिया हो तो, तो हमने बताया है कि इस बेस को आप क्या मानेंगे, e, अगर ना दिया हो तो, और दिया है e तो तब तो e दिए हुआ है, फिर मानने इसके मतलब क्या है, और इसका होता है वन अपान एक्स, ठीक है। और अगर आपको differentiation करना है log x का और बेस कोई भी कांस्टेंट दिया हुआ है तो होता है one upon x log e to base e, ये होता है आपका, ठीक है। ये दो, ये चार फार्मूले इस एक्सरसाइज के लिए याद कर लीजिएगा। और इसका एक और फंडा जो कि हम पहले बता चुके हैं, देखिए जब हम e to power x को डिफ्रेंशिएट करते हैं, पहले एक्सरसाइज का कॉन्सेप्ट बहुत ध्यान से पढ़ जरूर लीजिएगा। हमने फाइव, ये 5.4 हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो 5.1, 5.2, 5.3 हम बता चुके हैं। हम differentiation का कॉन्सेप्ट इसमें हम दे देंगे, लिंक में देख लीजिएगा, इसको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे हम। देखिए अगर आपसे कहा जाए y बराबर e to power x, तो इसका differentiation क्या होगा, आप कहेंगे e to power x। अगर मैं x की जगह कुछ और दे देता हूं, कुछ भी दे देता हूं, अब आप कहेंगे 5 दे देता हूं, जी, जी नहीं, x का function होना चाहिए। मैंने x जगह दे दिया x square, तो आप इसको सिंपली डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, इसको अवकलन कर दीजिएगा d by d x of e to power x square. देखिए हमने कहा भाई मेरे फार्मूले में ये क्या था, आप कहेंगे x था, चलिए मान लीजिए x लिखा हुआ है, तो e to power x का differentiation क्या होता है, e to power x, x बोले तो x square. अब आप जैसे x square इसको लिखोगे ये गुस्सा आ जाएगा कि भाई मैं तो x square था, आपने तो मुझे x मान लिया, तो इसको खुश करने के लिए इसको फिर डिफ्रेंशिएट कर दीजिएगा, तो e to power x square into two x, इसको कहा जाता है चेन रूल, क्योंकि differentiation की एक चेन बनती चली जाती है, कोई भी स्टेप आप इसमें ओमिट नहीं करेंगे, सभी स्टेप को शो करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका कंसेप्ट है, x की जगह अगर मैं ए टू पावर फाइव में, ए, ए, sorry, a to power x square में दे दूं तो एक्स जगह हमने क्या दे दिया, एक्स स्क्वायर। तो जो स्टैंडर्ड फार्मूले हैं इसमें एक्स की जगह स्टैंडर्ड फार्मूले हैं, जैसे एक्स पावर एन हमने बताया, e to power x, a to power x, log x to base c, log x, log x to base a, ठीक है, और sine x, cos x, tan x, sec x. तो इसमें हमने एक्स बताया ना, उस एक्स की जगह अगर कुछ और आएगा तो उसको आप मन में एक्स मानेंगे, एक्स मान के उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, लेकिन चूंकि वो एक्स नहीं था उसे दोबारा डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं एक्सरसाइज 5.4 बताता हूं। अच्छा, एक मल्टीप्लाई रूल भी बताया गया है आपको कि अगर मान लिया दो फंक्शन हो मल्टीप्लाई में हो और आपको उसको डिफ्रेंशिएट करना हो तो होता है first function into differentiation of second function plus second function into d by d x of first function. और एक डिवीजन रूल बताया गया है आपको कि अगर डी बाय डी एक्स करना हो न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर का तो था डिनोमिनेटर यानी हर कहते हैं इसको, d by d x of numerator minus numerator d by d x of denominator upon denominator का होल स्क्वायर। ये हम यूज करेंगे। हम एक्सरसाइज शुरू करने जा रहे हैं, जरा ध्यान से समझिएगा। ये फार्मूले चार हैं आपके इस एक्सरसाइज के लिए। हमने पहली एक्सरसाइज में ये सभी फार्मूले बता दिए थे, लेकिन चूंकि स्पेशली ये इस एक्सरसाइज के लिए बताया गया है इसलिए हमने फार्मूले लिख दिए हैं। जरा समझिएगा 5.4 का पहला क्वेश्चन, एक्सरसाइज है 5.4 NCERT. पहला क्वेश्चन देखिए, जब भी कोई differentiation करना हो तो आप उसका नाम क्या दोगे, y। हमने इसका y is equal to e to power x upon sine x और इसको डिफ्रेंशिएट करना, साफ साफ दिख रहा है कि ये सारा डिवीजन रूल लगेगा, ये न्यूमरेटर है ये डिनोमिनेटर है। क्या लिखेंगे, differentiating with respect to x, x के सापेक्ष अवकलन करने पर यह आएगा d y by d x is equal to, पहले लिख दीजिएगा d by d x of e to power x upon sine x. देखिए ये न्यूमरेटर है ये डिनोमिनेटर है और डिवीजन रूल लगाना है और डिवीजन में पहले डी आ रहा है इसलिए पहले लिखो डिनोमिनेटर, वो याद करने के लिए क्या फॉर्मूला बताया हमने, डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर मतलब sine x into differentiation of numerator minus numerator into differentiation of denominator upon denominator का होल स्क्वायर। फॉर्मूला लग गया। अब देखिए साइन एक्स Into e to power x का क्या होता है differentiation, अभी हम बता चुके हैं, ई टू पावर एक्स होता है minus e to power x, और साइन एक्स का क्या होता है हम बता चुके हैं अभी आपको, कॉस एक्स और upon sine square x, sine square x. तो this is the answer of this question, e to power x. अब चाहो तो यहां से e to power x common ले सकते हो, तो ये हो जाएगा sine x minus cos x upon sine square x, इस फॉर्म में भी लिख सकते हो। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हुआ। अब सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, फार्मूले याद करिएगा, और स्टैंडर्ड फार्मूले में x की जगह अगर कुछ और आएगा तो कुछ और को आपको x मानना पड़ेगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, y is equal to e to power sine inverse x। अभी मत दिमाग लगाइए इसमें क्या दिया हुआ है, मत सोचिए, क्योंकि जैसे ही क्वेश्चन को नोट करोगे क्वेश्चन डराने की कोशिश करेगा, तो इससे डरना नहीं है आपको। Differentiating with respect to x, आप लिखना शुरू कर दीजिए, क्वेश्चन का आंसर आता हो या ना आता हो। तो ये क्या हो जाएगा, d y by d x, d by d x of e to power sine inverse x. अब यहां पर गाड़ी रुक गई, देखिए ध्यान से, ये x का function है, हमारे पास फार्मूला होता है e to power x का, तो इस पूरे को मन में हम क्या मानेंगे, x लिखा हुआ है। तो e to power x का differentiation क्या होता है, e to power x, यानी e to power sine inverse x। लेकिन ये क्या x लिखा था, तो आप कहेंगे नहीं भाई x तो नहीं है, हमने इसको माना है x, तो इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे d by d x of sine inverse x, यानी स्टैंडर्ड फार्मूले में x की जगह कुछ और अगर लिखा होगा तो उस कुछ और को आप x मानना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका e to power sine inverse x, और इसका क्या होता है one upon under root one minus x square. तो ये आपका आंसर हो गया। ऐसे नोट कर दीजिए, या लिखना हो तो ऐसे लिख दो, e to power sine inverse x upon under root one minus x square. ये सेकेंड क्वेश्चन है। अब देखिए इसका third question, y is equal to e to power x cube. देखिए differentiating with respect to x, ये आएगा dy by dx is equal to d by dx of e to power x cube. अब जरा क्वेश्चन को देखिएगा, हमारे पास फार्मूला क्या होता है, e to power x, यानी इसको मन में आपने क्या माना, x, मन में x माना, और जहां भी x लिखना होगा लिखेंगे इसको। e to power x का differentiation क्या होता है, e to power x, x मतलब x cube. अब चूंकि x नहीं था, x cube था, तो इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करो d by d x of x cube. देखिए कैलकुलस is not tough, लेकिन अगर बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर नहीं होगा तो आगे चल के बहुत दिक्कत क्रिएट करती है। तो ये आपका आ जाएगा e to power x cube, और x cube का क्या होता है, थ्री एक्स स्क्वायर। तो ये आपका आंसर होगा three x square e to power x cube. तो दिस इज थर्ड क्वेश्चन। आगे देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है। एक्सरसाइज इज नॉट कॉम्प्लिकेटेड, केवल चार फार्मूले हैं और पिछले जो फार्मूले हैं वो आप यहाँ पे यूज करेंगे। देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है, y is equal to sine sine tan inverse e to power x, e to power minus x। जरा सावधान, क्योंकि बहुत ध्यान से समझना है कि सबसे पहले किसका फॉर्मूला लगेगा, उसमें x की जगह क्या लिखा हुआ है। तो पहले तो इसको आप बोलिए ही नहीं, आप लिखिए differentiating with respect to x, Hindi में x के सापेक्ष अवकलन करने पर यह आएगा d y by d x is equal to d by d x of sine tan inverse e to power minus x. अब जरा सावधान देखिए, जब हमने इसका differentiation शुरू किया सबसे पहले मुझे मिला साइन। ये साइन का एंगल है पूरा, वो क्या है अगड़म बगड़म मुझको नहीं मालूम। मुझको ये मालूम है कि साइन एक्स का differentiation कॉस एक्स होता है, तो इसको हमने मन में क्या माना, एक्स। इसका डिफरेंस क्या होगा, कॉस एक्स मतलब tan inverse e to power minus x, इसको हमने एक्स माना था। तो अब क्या करना पड़ेगा, रूल के मुताबिक इस पूरे को डिफ्रेंशिएट करना है। इसका differentiation क्या होगा मुझको नहीं मालूम, तो इसको लिखेंगे d by d x of tan inverse e to power minus x. इसका तो हो गया differentiation, नोट कर दीजिए, cos tan inverse e to power minus x into, यहां पे आइए जरा सावधान, देखो tan इनवर्स एक्स का differentiation मेरे पास होता है, उसको मालूम है कि d by d x of tan inverse x is equal to one upon one plus x square. ये एक्स होना चाहिए, ये जो e to power minus x है ना, ये एक्स होना चाहिए। हमने इसको मन में एक्स मान लिया, क्या होगा one upon one plus e to power minus x का स्क्वायर इंटू, इसको फिर डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, d by d x of e to power minus x. इसी को चेन रूल कहते हैं। देखिए चेन धीरे धीरे बढ़ रही है, एक कड़ी ये हुई, एक कड़ी ये हुई, अभी आगे एक कड़ी हुई हुई, क्यों चेन कैसे बनती है, एक एक कड़ी मिलकर के बनती है। ये क्या आ गया, cos tan inverse e to power minus x into one upon, देखिए पावर का पावर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपका one minus e to power one plus e to power minus two x लिखा जा सकता है। यहां पे आइए, देखिए यहां पर क्या होना चाहिए ई टू पावर, आप कहेंगे यहां एक्स होना चाहिए, तो इसको मन में एक्स मान लो, ई टू पावर एक्स का differentiation e to power minus x, लेकिन यहां पर क्या था, यहां पर माइनस एक्स था, तो माइनस एक्स को फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे आप, एक कड़ी, दो कड़ी, तीन कड़ी, ये चौथी कड़ी चल रही है, तो ये आ गया cos Tan inverse e to power minus x into one upon one plus e to power minus two x into e to power minus x और इसका माइनस वन हो जाएगा। अब थोड़ा सा अमेंड करके लिख दीजिएगा, क्या होगा, माइनस इसको पहले कर दो into cos tan inverse e to power minus x whole upon one plus e to power minus two x. हो सकता है ये आंसर आ रहा हो, हो सकता है इसी फॉर्मेट में आंसर आ रहा हो। तो this is the question number fourth. आगे देखिए फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या है। फिफ्थ कह रहा है y is equal to log cos e to power x। अभी इसको हम कुछ नहीं देखते हैं कि इसका differentiation होगा क्या, अभी तो हम लिख देंगे differentiating with respect to x, differentiating with respect to x, dy by dx is equal to d by dx of log cos e to power x। जरा समझिएगा, हमने कहा था अगर log का बेस ना दिया हो तो बेस क्या माना जाएगा, e। तो यहां पर बेस क्या माना गया, e। यहां क्या होना चाहिए, ये x होना चाहिए, जिसको मन में हमने क्या माना, x मान लीजिए। तो log x का बेस क्या यहां पर दिया हुआ है, बेस e दिया हुआ है, नहीं दिया तो e माना जाएगा कैलकुलस में। जनरल log जो होता है, जो हम पढ़ते हैं, उसमें अगर कहीं log दिया होता है तो बेस 10 होता है, लेकिन कैलकुलस में जो log होगा और बेस नहीं दिया होगा तो बेस e होगा। जरा देखिएगा, आप साइंटिफिक कैलकुलेटर खोलिएगा, उसमें एक जगह लिखा होगा log, एक जगह लिखा होगा ln। ये जो log है ना उसमें कैलकुलेटर में, वहां बेस क्या है 10, और ये कहलाता है नेचुरल लॉगरिथम। तो ये हो जाएगा log बेस e, ये ध्यान रखिएगा। तो कभी-कभी ये बदतमीजी ये करते हैं कि log ऐसे नहीं देंगे, वो कहेंगे ln x। तो ln x का मतलब नेचुरल लॉगरिथम ऑफ x, यानी log x to base e। तो किस-, कुछ कंपटीशंस में कभी-कभी ये इस प्रकार से log दे दिया जाता है। तो देखिए हमने इसको मन में x माना, तो इसका क्या होगा, one upon cos e to power x। अब चूंकि x तो था नहीं, हमने जबरदस्ती माना, तो इसको फिर डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, d by d x of cos e to power x is equal to one upon cos e to power x, ये एंगल है इसका। यहां देखिए एंगल में क्या होना चाहिए, x होना चाहिए। भाई ये कोण है ना, इसका एंगल है ना, तो ये क्या होना चाहिए, x होना चाहिए। cos x का differentiation माइनस साइन x, तो माइनस साइन x बोले तो e to power x, और e to power x को फिर डिफ्रेंशिएट कर दो। तो जब यहां पर इसकी वैल्यू लिखेंगे हम तो आएगा माइनस। अब देखो ये एंगल और ये एंगल सेम है, साइन अगर इसको थीटा मान ले मन में हम, वैसे थीटा है नहीं, मैं मान लेता हूं, तो sine theta upon cos theta tan theta होता है, तो हम इसको लिख सकते हैं tan e to power x और ई टू पावर एक्स का differentiation e to power x. तो आप ध्यान से देखिएगा, ये बना, फिर एक चेन ये बढ़ी, एक चेन ये बढ़ी, ये आंसर आया, इसको चेन रूल कहते हैं। ये ध्यान रखिए, ये टेन का एंगल है, इसका इसका मल्टीप्लाई मत कर देना कि कहीं पर मान लिया कहीं साइन थर्टी लिखा हो और इंटू टू लिखा कहीं बाहर लिखा हो, तो इसका एंगल से इसका मल्टीप्लाई नहीं होता है, ये टू बाहर आता है, तो इसको थोड़ा अमेंड करके लिख सकते हैं tan e to power x. तो ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन है। सिक्स देखिए, ये 5.4 NCERT चल रही है। NCERT हिंदी मीडियम में चूंकि हिंदी वर्ड बहुत टफ नहीं होते हैं, वहां भी differentiation ही यूज किया जाता है। देखिए सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसका नाम दे दो y is equal to e to power x plus e to power x square और x to power five तक ले गए हैं, तो आपको लिखना सब पड़ेगा, x cube plus e to power x power four plus e to power x power five, चूंकि लिमिटेड थे इसलिए लिख दिया हमने। अब सबको डिफ्रेंशिएट कर दो, differentiating with respect to x, ये हो जाएगा d y by d x, इसको अलग अलग कर दीजिएगा। प्लस में आप जानते हैं, अब आप ये ना समझिए मल्टीप्लाई रूल लगेगा, इसको अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसको अलग, इसको अलग, सबको अलग अलग करेंगे। D by d x of e to power x plus d by d x of e to power x square plus d by d x of e to power x cube plus d by d x of e to power x power four plus d by d x of e to power x power five. अब आइए सावधान, ई टू पावर एक्स का ई टू पावर एक्स होता है, लिख दीजिए। यहां पे आइए, यहां पर एक्स होना चाहिए, यहां पर एक्स है नहीं है, क्या करेंगे आप, सवाल छोड़ देंगे, नहीं छोड़ेंगे। इसको हम मन में क्या मानेंगे, एक्स मान लेंगे। इसका differentiation क्या होगा, e to power x square, और एक्स स्क्वायर को हम दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे। यहां पर एक्स क्यूब को हम मन में क्या मानेंगे, एक्स, क्या हो जाएगा e to power x cube, और एक्स क्यूब को हम दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे। यहां e to power x power four और एक्स पावर फोर को दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे, और e to power x power five और एक्स पावर फाइव को दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब लिख दीजिएगा, ये हो गया ई टू पावर एक्स, क्या निकल रहा है d y by d x.
plus x square का क्या होगा, टू एक्स, इसको पहले कर दो तो two x e to power x square plus x cube का थ्री एक्स स्क्वायर। अब सोच रहे हो कहां से आ रहा है, एक्स पावर एन का differentiation होता है n x power n minus one, तो three x square e to power x cube plus four x cube e to power x power four plus five x power four e to power x power five. तो this is your answer. Seventh question देखिए क्या है। Seventh, y is equal to under root e to power under root x। जरा क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिएगा पहले। इस अंडर रूट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है under root x whole to power half. इसके दो तरीके हैं, हम इस पावर को इसके अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कर ही दें, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं करते, लिखा रहने दो ऐसे। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं फिलहाल, differentiating with respect to x, ये हो जाएगा d y by d x is equal to d by d x of e to power root x to power half. इस हाफ को रूट एक्स के साथ मल्टीप्लाई में लाया जा सकता है, क्योंकि एक्सपोनेंशियल रूल होता है अगर x power a whole to power b हो ना, तो पावर पावर का मल्टीप्लाई हो जाता है। तो आप कहेंगे मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया भाई, कर दीजिए, अरे कर ही देते हैं, ठीक, खुश हो गए। चलो देखिए ये पूरा क्या होना चाहिए, एक्स से पूरा पावर है ये पूरा, यानी ये e to power root x by two, ये पूरी पावर है ई की। हमने इसको मन में एक्स मान लिया तो क्या हो जाएगा इसका e to power root x by two, और इसको फिर डिफ्रेंशिएट किया हमने रूट एक्स बाई टू। इसको तो यही लिख सकते हैं, यही चीज लिखी हुई है दोबारा, या यही छोड़ दीजिए। तो इसको चाहे तो हम root e to power root x कर सकते हैं। यहां देखिए ये वन बाई टू बाहर आ जाएगा। रूट का मतलब क्या होता है, पावर हाफ, और यानी ये क्या लिखा है d by d x of x power half. क्या होगा differentiation, half x power half minus one, तो half x power minus half, तो हो जाएगा half x power minus half. तो इसको कैलकुलेट कर लो, क्या आएगा, वन बाई फोर हो जाएगा। देखो माइनस हाफ पावर नीचे जाकर के रूट एक्स बन जाएगी और into root e to power root x. This is your answer. This seventh question number.
अब एक और है एट्थ क्वेश्चन इसका। देखिए ये आप NCERT कर रहे हैं, NCERT के क्वेश्चंस का मतलब ये होता है कि जब बहुत ज़्यादा भूख लगी हो और आप मम्मी से कहे भूख लगी और एक चम्मच आपके मुंह में डाल दिया, आप मुंह खोलो, डाल दिया और आपका पेट भर गया, ऐसा नहीं है। सिर्फ बहुत कम क्वेश्चंस हैं, आर डी शर्मा में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, वहां से आपको थोड़ा इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एट्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, y is equal to log log x, differentiating with respect to x, तो ये हो जाएगा dy by dx is equal to d by dx of log log x। यहां चूंकि कहीं भी बेस नहीं दिया हुआ है तो बेस क्या हो जाएगा e। देखिए इसको हमारे पास जो स्टैंडर्ड फार्मूला किसका होता है, log x का, तो इसको आप पूरे को क्या मानेंगे मन में, x, ये log, ये पूरा इसका x, तो log x का differentiation वन बाई एक्स, तो वन बाई log x, ये इसको आपने x माना है, इट वाज नॉट x, तो आप क्या करेंगे, इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देंगे log x को, तो इसका वन बाई एक्स हो जाएगा, तो वन बाई log x और इसका वन बाई एक्स, तो लिख सकते हैं one by x log x। तो this is the end of this exercise 5.4। In next video I will discuss the exercise 5.5. Okay, thank you.